हमारे देश में कोई त्योहार हो, कोई भी कैसा भी आयोजन हो, बिना ज्वेलरी के सब कुछ अधूरा होता है। और इसी में चार चाँद लगाता हुआ आया है Reliance Jewels और रिलायंस ज्वेलरी की तरफ से एक नया उनका कलेक्शन है Swarna Banga, और इसको लॉन्च करने के लिए बेहद खूबसूरत Karishma Kapoor जी हमारे साथ हैं। आ, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। इस ज्वेलरी कलेक्शन को आपने देखा और उसमें से मैं देख पा रहा हूं कि शायद वही एक कलेक्शन है Swarna Banga का।
जी, तो I am feeling absolutely wonderful and very privileged कि मैं Reliance Jewels का Swarna Banga जो कलेक्शन है मैं लॉन्च कर रही हूँ आज। एंड I think मैं बस यही कहूँगी कि this piece that I am wearing is nothing but a masterpiece. जो हम Bengal का जो कल्चर है, uh, उभर के जो आ रहा है, I think it's absolutely beautiful and I am so privileged and I feel really honoured to launch this today.
हम लगातार तमाम फिल्म कलाकारों को देखते हैं, लेकिन जब हम Karishma Kapoor को देखते हैं तो उनका पहनावा, चाहे वो रक्षाबंधन का दिन हो और किसी भी तरीके, बहुत एस्थेटिक्स अपने आप कैरी करते हैं। ऐसा क्यों, ये चॉइस आप क्यों रखते हैं?
वेल, आई थिंक uh, एक चीज़ है जो I think अभी ऑडियंस को भी पता है, मेरे फैंस को भी पता है कि I always dress for myself, कि जो मेरे मन में है तो मैं वो ही पहनती हूँ। ऐसा नहीं कि I follow any trends. I think, और that's why लोगों को मेरा स्टाइल पसंद है, क्योंकि मैं I I think from my heart and I wear what I believe in.
तो जो हमारे कस्टमर्स हैं रिलायंस ज्वेलरी जो जो पसंद करते हैं, और शादियों का सीजन भी अब आने वाला है, दुर्गा पूजा भी आने वाली है, तो किस तरीके से आप उनको कहेंगे कि आपने इसमें क्या देखा कि वो भी वो देख पाए और खुद कैरी कर पाए उसको?
तो मैं ज़रूर कहूँगी कि ये बहुत ही एक्सक्विजिट कलेक्शन है एंड ऑफ कोर्स जैसे आप देख सकते हैं इतनी खूबसूरत है ये नेकलेस, और जैसे मैंने ये पहना है आप भी जाइए, Swarna Banga का जो कलेक्शन है आप महसूस कीजिए और खरीदिए भी, और अपने कलेक्शन में एक ऐसा भी पीस ज़रूर होना चाहिए।
अगर मैं आज से करीब 20 साल पहले जाना चाहूं तो बचपन में, या 30 साल पहले जाना चाहूं, बचपन में <laughs> हर लड़की अपने आप को, और इवन अब समय बदल बदल चुका है तो अब लड़के भी स्टड्स पहनते हैं, लड़कियां भी अच्छे से अपनी ज्वेलरी कैरी करती हैं। 20 साल पहले की Karishma Kapoor ज्वेलरी को किस नजर से देखती थी? बचपन में क्या उनकी राय थी ज्वेलरी को लेकर, एक महिला के तौर पर नहीं, एक बच्चे के तौर पर, क्योंकि बाद में हमको ये सिखा दिया जाता है कि महिला है तो ज्वेलरी कैरी करेगी।
आई थिंक हर लड़की को ज्वेलरी पसंद है, तो I think jewellery is something which is universal, चाहे वो बच्चे हैं, little girls, even young men, I think जब वो भी हार पहनते हैं तो इतना अच्छा लगता है। तो ये एक यूनिवर्सल चीज़ है, और स्पेशली ये भी मैं कहूँगी ये जो कलेक्शन है it's for everyone and for all ages also. So I think whether it's young girls और our parents और इवन our grandparents, सभी के लिए कुछ ना कुछ है।
हमने नाइन्टीज में देखा है कि Karishma Kapoor जैसी तब दिखती थी, आज भी वैसी ही दिखती हैं। इसके पीछे राज क्या है? क्योंकि मैंने सोशल मीडिया पे अपने दोस्तों से पूछा, साथियों से पूछा, उन्होंने कहा कि ये सवाल आपसे जरूर करना चाहिए।
वेल, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं एक मैं एक बात कहूँगी कि मैं कुछ भी ऐसे टाइप का प्रेशर नहीं लेती हूँ। जो मुझे पसंद है मैं खाती हूँ। मैं सब कुछ ऐसा ऐसा नहीं कि मैं ज़्यादा डाइट करती हूँ या कुछ नहीं मुझे मी, मीठा खाने का भी बहुत शौक है। तो I think you should just live a good simple honest life वो ज़रूरी है लाइफ में।
जो कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं या जो अपने थर्टीज में हैं, लेट थर्टीज में, उनको डाइट को लेकर एक सुझाव देना हो तो करिश्मा जी क्या देंगे आप?
तो मैं ये कहूँगी कि आप प्लीज़ डाइट मत कीजिए आप हेल्थी खाना खाइए वो ज़रूरी है लाइफ में।
तो Karishma Kapoor कह रही थी कि डाइट्स के साथ साथ आप हेल्दी खाना खाइए, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही भूलिएगा नहीं Reliance Jewels का Swarna Banga Collection, क्योंकि दुर्गा पूजा आ रही है, शादी होने वाली है, तो जल्दी से जल्दी आप रिलायंस ज्वेलरी के नजदीक वाले स्टोर पर जाइए और सबसे पहले Karishma Kapoor जिस ज्वेलरी को आपको दिखा रही है, कलेक्शन खत्म हो जाए।